Namaskaram. अब हम पढ़ते हैं activity 15.2 10th class biology. While creating an aquarium, did you take care not to put an aquatic animal which would eat others? कहता है कि जब आप एक्वेरियम बना रहे हो तो क्या आप इस बात का ध्यान रखते हो या इस बात का आपने ध्यान रखा था कि आपको ऐसा जानवर नहीं इसमें डालना जो दूसरे जानवरों को खा जाए। यानी कि जैसे जब आप एक्वेरियम बनाते हो, घर पे आप अपने लिए एक एक्वेरियम बना रहे हो तो उसमें आप फिशेज रखोगे तो आपको कोई ऐसी फिश नहीं रखनी जो दूसरी मछलियों को, दूसरी फिशेज को खा जाती हो, क्योंकि इससे आपका एक्वेरियम खराब हो जाएगा। What would have happened otherwise, कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे और इस तरह की कोई फिश रखोगे एक्वेरियम में जो दूसरी फिशेज को खा जाती है तो क्या होगा? तो क्या होगा, मान लो आपने 20 फिशेज रखी एक्वेरियम में, लेकिन उसमें एक एक फिश ऐसी डाल दी आपने जो दूसरी फिशेज को खाती है, तो धीरे धीरे उनमें फाइटिंग होगी और धीरे धीरे वो दूसरी फिशेज को मारने, मारती रहेगी, खाती रहेगी और आपका फिशेज का नंबर कम होता रहेगा और जो आपका एक्वेरियम है वो खराब हो जाएगा। Make groups and discuss how each of the above groups of organisms are dependent on each other. कहता है ग्रुप्स बनाइए, ठीक है, और ये, अ, ये इस, इसका डिस्कस कीजिए कि कैसे एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसके लिए मैं, हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखो, जो फिश होती है, मान लो जो, जो जिस एक फिश क्या है दूसरी फिश को खा रही है, ठीक है, एक फिश दूसरी फिश को खा रही है, तो जो फिश वीक होती है ना, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं प्रे, यानी जो शिकार बनती है, जो मारी जाती है। और कौन खाता है, जो पावरफुल फिश है, ठीक है, पावरफुल फिश है, उसको क्या बोलते हैं, वो शिकारी है, उसको इंग्लिश में कहते हैं प्रीडेटर। तो आपको इस तरह की फिश नहीं रखनी जो प्रीडेटर हो, वरना वो प्रे फिश को खा जाएगी। तो कहते हैं कुछ ग्रुप्स के बारे में डिस्कस कीजिए। देखिए कुछ ग्रुप्स ऐसे होते हैं, जैसे अगर मैं बताऊं आपको, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं प्लांट, या सपोज अभी तो हम एक्वेटिक की बात कर रहे हैं, ठीक है, ज-, जल की बात कर रहे हैं जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, लेकिन पहले मैं आपको टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म बताता हूँ जो सतह पर, लैंड पर पाए जाते हैं। जैसे कि ग्रास है, घास होता है, ठीक है, घास को कौन खाता है, बकरी खा जाती है, गोट खा जाती है, ठीक है। गोट को कौन खा जाता है, शेर खा जाता है, लॉयन खा जाता है। तो देखिए ये ग्रुप्स हैं, है ना। तो देखो सबसे पहले एनर्जी ग्रास के अंदर एनर्जी कहाँ से आई? सन में से। सन ने, सन में से फोटोसिंथेसिस किया और एनर्जी आ गई ग्रास में। अब ग्रास के को खा लिया बकरी ने, गोट ने, तो ग्रास के अंदर जो एनर्जी सन में से आई थी वही एनर्जी बकरी के अंदर चली जाती है। फिर बकरी को खा लिया शेर ने, तो बकरी के अंदर जो एनर्जी थी वो शेर में चली जाती है। इस तरह ग्रुप्स होते हैं। तो देखो ग्रास ने क्या किया, किसी को खाया नहीं, लेकिन क्या करता है ग्रास, सन की हेल्प से, सनलाइट की हेल्प से अपना फूड खुद बनाता है, जिसकी एक स्पेशल प्रोसेस भी होती है जिसको फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो इसने अपना फूड खुद बनाया है, इसलिए इनको बोलते हैं प्रोड्यूसर। ये प्रोड्यूसर है, इस ग्रुप में कौन आ गए? प्रोड्यूसर। लेकिन बकरी ने क्या किया, अपना फूड खुद नहीं बनाया, लेकिन घास को खाया और घास में से फूड को लिया, तो बकरी क्या है, कंज्यूमर है। ठीक है, ये क्या करती है, फूड अपना खुद नहीं बनाती, लेती है। और लोयन ने भी क्या किया, अपना फूड खुद नहीं बनाया, वरना उसने बकरी को खाकर बकरी से फूड लिया, तो लोयन भी कौन है, कंज्यूमर। ठीक है, तो ग्रास क्या है, जैसे ट्रीज हैं, पेड़ पौधे हैं, ग्रास है, ये सब प्रोड्यूसर होते हैं। लेकिन जो जानवर हैं, जैसे इंसान भी है, या गाय, भैंस, बकरी, शेर, चीता, ये सब के सब प्रोड्यूसर है, सॉरी ये सब के सब कंज्यूमर है, क्योंकि ये अपना फूड प्रोड्यूसर से लेते हैं, तो कंज्यूमर से फूड अपना ये लेते हैं। ठीक है, तो देखो इंसान भी क्या करता है, बकरी, इंसान दूध भी पीता है या कुछ मांस भी खाते हैं, या वेजिटेरियन भी होते हैं, वो प्लांट्स, फ्रूट्स, दालें ये सब खाते हैं। तो इंसान भी अपना फूड दूसरों से लेता है, दूसरे जानवरों से लेता है या दूसरे प्लांट्स से लेता है, तो इंसान भी कंज्यूमर में आता है। तो इस तरह से नेचर में ऐसे प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के ग्रुप्स होते हैं। ठीक है, ये देखो ये क्या है, एक फूड चेन है। देखो ये फूड है ना, गोट का फूड ग्रास, लायन का फूड गोट, तो ये भी फूड, ये भी फूड, ये भी फूड, ये फूड चेन है। जैसे शेर मर जाता है, इसको कीड़े खा जाते हैं, डिकम्पोजर खा जाते हैं, तो ये एक फूड चेन है। लेकिन ये तो लैंड पर थी, एक्वेटिक नहीं थी, पानी वाली नहीं थी, ये तो धरती वाली थी। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम एक्वेटिक पढ़ेंगे, एक्वेटिक में आगे बताऊंगा। Write the aquatic organisms in order of who eats whom and form a chain of at least 3 steps. तो कहते हैं आप एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म बोलते हैं जलीय जीवों को जो जल में रहते हैं, जैसे मछली है या ये अलग अलग टाइप की ऑक्टोपस है, ये सब एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म। तो इनकी एक आपको फूड चेन बनानी है कम से कम 3 स्टेप की, कि कौन किसको खाता है, कौन किसको खाता है। ठीक है, तो इसमें कई सारे फूड चेन बन सकती है, लेकिन मैं आपको एक बताता हूँ सिंपल सी। एल्गी होती है पानी में, एल्गी, ठीक है, एल्गी क्या, काई भी कहते हैं इसको, काई, एल्गी। एल्गी को कौन खाता है? मॉस्किटो लार्वा होता है, है ना, मच्छर का लार्वा होता है, वो एल्गी खा जाता है, तो एल्गी को खाता है मॉस्किटो लार्वा।
मॉस्किटो लार्वा। तो मॉस्किटो लार्वा एल्गी को खा जाता है। अब इस मॉस्किटो लार्वा को कई टाइप की फिशेज होती है, वो फिश खा जाती है। जैसे एक गैम्बूजिया फिश है, वो क्या करती है, मच्छरों के लार्वे को खा जाती है। तो ये एक एक्वेटिक, अ, फूड चेन है। <coughs> ओहो, तो ये एक एक्वेटिक फूड चेन है। एल्गी, एल्गी को खाया मॉस्किटो लार्वा ने और मॉस्किटो लार्वा को खाया फिश ने। तो ये एक फूड चेन होगी, एक्वेटिक फूड चेन। अभी मैं शेर वाली बता रहा था, वो टेरेस्ट्रियल फूड चेन थी, जमीन पर रहने वालों की थी। ये पानी में रहने वाले जानवरों की एक फूड चेन है। तो देखो एल्गी क्या करती है, एल्गी प्लांट्स की कैटेगरी में आती है। एल्गी सनलाइट से अपना फूड खुद बनाती है। आप कहोगे सनलाइट कहाँ, पानी में भी सनलाइट जाती है, क्योंकि पानी क्या, आर, पानी क्या है, ट्रांसपेरेंट होता है, तो सनलाइट पानी के अंदर चली जाती है और एल्गी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना फूड खुद बनाती है। एल्गी को फिर मॉस्किटो लार्वा खाता है, तो एल्गी क्या है, प्रोड्यूसर है, मॉस्किटो लार्वा कंज्यूमर है, फिश भी क्या है, कंज्यूमर है। तो ये एक एक्वेटिक फूड चेन है। Would you consider any one group of organism to be of primary importance, why or why not? कहता है कि आप इनमें से, ये फूड चेन है कोई, या जैसे प्रोड्यूसर कंज्यूमर है, उसमें से किस ग्रुप को आप सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मानते हो? अगर मानते हो तो क्यों मानते हो, अगर नहीं मानते तो क्यों नहीं मानते। देखिए वैसे तो कोई भी फूड चेन है उसमें सारे के सारे जो ग्रुप्स हैं वो वो इम्पोर्टेंट होते हैं। जैसे अगर आप इसका एग्जाम्पल लो, अगर दुनिया में से घास खत्म हो जाए, ग्रास खत्म हो जाए, तो क्या है, सारी बकरियां मर जाएंगी, सारी बकरियां या गायें भैंस ये सब मर जाएंगे, घास खाने वाले जानवर मर जाएंगे, और घास खाने वाले जानवर मर गए तो मांस खाने वाले जानवर भी मर जाएंगे। तो इस तरह अगर इस फूड चेन में से एक भी ग्रुप खत्म हो जाए दुनिया में से, तो उसके पीछे के सारे ग्रुप खत्म हो जाते हैं। तो इसलिए सभी के सब इक्वली इंपॉर्टेंट है। उसी तरह इसमें देखो, अगर आप, अगर एल्गी खत्म हो गई पानी में से तो मॉस्किटो लार्वा भी खत्म हो जाएंगे और ये फिश भी खत्म हो जाएगी। इस तरह से एक फूड चेन में सारे के सारे ग्रुप्स इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप कहो कि कोई और एक स्पेशल इंपॉर्टेंट बताओ, तो मेरे हिसाब से स्pe-, सबसे स्पेशल इंपॉर्टेंट ये प्रोड्यूसर है। प्रोड्यूसर देखो, प्रोड्यूसर क्या करता है, सन से एनर्जी लेकर के फूड बनाता है। तो सबसे पहले एनर्जी सन में से एनर्जी प्रोड्यूसर में आती है, प्रोड्यूसर में से फिर वो बाकी जानवरों में जाती है।
तो सबसे पहले एनर्जी कौन लेकर आ रहा है? प्रोड्यूसर लेकर आ रहा है। तो प्रोड्यूसर को हम फिर भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कह सकते हैं, क्योंकि सनलाइट से न तो बकरी एनर्जी बना सकती, ना शेर बना सकता। सनलाइट से एनर्जी सिर्फ घास बना सकता है, लेकिन घास से एनर्जी फिर सारे जानवरों तक पहुंच सकती है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोड्यूसर होते हैं, है ना। तो जैसे वर्ड से पता चल रहा, कंज्यूमर तो तभी खाएंगे जब प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करेगा, बनाएगा। इसको हिंदी में बोलते हैं उत्पादक। तो उत्पादन करेगा तभी तो कोई खाएगा, इनको बोलते हैं उपभोक्ता। तो इस तरह प्रोड्यूसर जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरह यहाँ पर भी देखो, एल्गी प्लांट्स की कैटेगरी में आती है। अगर यहाँ एल्गी ही फूड नहीं बनाएगी तो आगे की फूड चेन कभी चलेगी नहीं। तो इस तरह से प्रोड्यूसर हैं, यानी जो पहली कैटेगरी में जो आते हैं वो कहें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फूड चेन के अंदर, ठीक है। और इसके अलावा और अगर मैं कुछ बताऊं इसमें कुछ और रह गया है। अच्छा, इनको ना ट्रॉपिक लेवल भी कहते हैं, जो ये है ना, जैसे ग्रास है, गोट है, लॉयन है, है ना, ये पहला लेवल, दूसरा लेवल, तीसरा लेवल, इनको क्या बोलते हैं? ट्रॉपिक लेवल भी कहते हैं इनको। क्या बोलते हैं? ट्रॉफिक लेवल, है ना। तो ये ट्रॉफिक लेवल वन हो गया, ये ट्रॉफिक लेवल टू हो गया, ये ट्रॉफिक लेवल थ्री हो गया। अगर इसके अंदर बात करें हम trophic level one, trophic level two and trophic level three, तो ये तो एक लेवल हमने इनको स्तर है, एक लेवल है। और इसके अलावा एक चीज और मैं बताऊं आपको, क्या जैसे जो, जो एक्वेरियम आपके घरों में होता है, जो शौक के लिए आप रखते हो, सुंदरता बढ़ाने के लिए आप रखते हो घर की, तो उस एक्वेरियम में क्या है, हम घर के अंदर रख छिपा कर रखते हैं उसको, घर के अंदर होता है, मतलब वहां पर सूर्य का प्रकाश, धूप नहीं पहुंच पाती, इसलिए वहां पर फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाती, इसलिए वहां पर क्या है, अच्छे से फूड चेन बन नहीं पाती। तो वहां हमने क्या करना पड़ता है, वहां प्रोड्यूसर नहीं होते, वहां एल्गी नहीं होती, क्योंकि अगर, अगर उसमें काई पैदा हो जाए, एल्गी पैदा हो जाए, तो वो तो गंदा हो जाता है फिर। इसलिए जो घरों में एक्वेरियम होता है उसमें एल्गी नहीं होती, यानी उसमें ज़्यादातर केसेस में प्रोड्यूसर नहीं होते। तो उसमें क्या करना पड़ता है, हमें फूड बाहर से देना पड़ता है। तो वहाँ पर पैकिंग का आता है, पैकिंग के फूड, पैकेज्ड फूड पैलेट्स आते हैं, मतलब दाने दाने से होते हैं जो पैकिंग में आते हैं, वो दाने दाने से हम घेरते हैं खाना। कुछ लोग आटे की गोलियां बनाकर घेरते हैं, कुछ लोग मार्केट से पैकिंग में दाना आता है मछलियों का, वो दाना घेरते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर प्रोड्यूसर नहीं है, वहाँ पर फोटोसिंथेसिस नहीं हो रही, तो वहाँ पर सिर्फ फिशेज होती हैं और हम बाहर से उनको खाना खिलाते हैं। तो ये थी activity 15.2। Namaskaram and all the best to you.